नमस्का, राजनमा टीही पर आपका सौगत है, मैं प्रियाम आपके साथ सीहोर में 300 फिट गहरे बोर्वेल में गिरी तीन साल की स्रष्टी को बाहर निकालने की जद्दो जहएद जारी है हाला कि रसी की मदद से उसे बाहर निकालने की सेना की जवानों की कोशिश फेल हो गई है दरसल सश्टी जवानों की रसी में फस गई थी उसे दीरे दीरे उपर खीचा जा रहा था उसी दरम्यान वह रसी से फिसल गई फिलहाल पूरे D एरिया को पुलिस और बचाव दल ने कवर कर रखा है बोर्वेल वाले एरिया को टेंड से कवर कर दिया गया है मोके पर डॉक्टर्स के साथ एम्बूलेंस मौजूद है बता दे कि बच्ची मुंगावली में मंगलवार दो पर करीब एक बजे बोर में गिर कर 29 फीट नीचे फस गई थी रेस्क्यू ऑपरेशन के दुरान कमपन से वो बोर्वेल में नीचे धस रही है बच्ची अब करीब 100 फीट नीचे चले गई है मंगलवार दो पर दो बजे से NDRF, SDRF और पुलिस की टीम रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही है उसे निकालने के लिए 10 से ज़्यादा जैसी भी और पॉकलेन मशीनों की मदद से 5 फीट दूरी पर समानांतर गड़ा खोदा जा रहा है टीम बुधवार सुबस साड़े ग्यारा बजे तक बोर के पैरलेल 32 फीट की खुदाई कर चुकी है बुधवार को आर्मी ने भी मोल्चा समभाल लिया मुक्यमंदरी शिवरा सिंग चोहन ने खहा कि बच्ची को निकालने के प्रयास लगातर जारी है लेकिन खोदते समय वाइब्रेशन के करण वो नीचे खिसक गई हमने आर्मी को काल कर मौके पर भेजा है NDRF और SDRF पहले से काम कर रही है हमारा पुरा प्रया से बच्ची को सुरक्षित निकाल लिया जाए बच्ची का नाम सुरुष्टी बताया गया है उसके पिता का नाम रहूल कुश्वा है मौके पर S.P. मयंक अवस्ति भी मौजूद है बच्ची तक ऑक्सिजन पहुचाई जा रही है उसके मौमेंट पर नज़र रखने के लिए बोर्वेल के अंदर इंस्पेक्शन केमरा भी डाला गया है एम्बूलिस और मेडिकल टीम भी मौके पर तेना थे इसी के साथ बने रही है राजनामा टीवी के साथ दाने बाद